Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बना रहे हैं साबूदाने के पापड़, जिन्हें व्रत में खाया जाता है। तो इसके लिए मैंने 1कप साबूदाना ले लिया है और इस साबूदाने में पानी डालकर अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। हाथों से मसलकर अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इस पानी को फेंक देंगे और साबूदाने को भिगो कर रखेंगे। और साबूदाने में साबूदाने से ज़्यादा पानी डालना है, जिससे फूल कर बाहर ना रहे।
4 घंटे के लिए भिगोकर रख दें।
जितना पानी होगा तो फूल जाएगा अच्छी तरह से। उसके बाद इसका पानी निकाल कर हम ग्राइंडर में डाल लेते हैं और इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब इसे हम इस बर्तन में डालेंगे और इसके लिए 1कप साबूदाने में हम 7कप पानी डालेंगे। 7कप पानी डालेंगे अभी। और उसके बाद यदि और ज़्यादा फूलता है, गाढ़ा हो जाता है, तो जितने भी पानी की आवश्यकता होगी हम पानी डाल सकते हैं बाद में भी। तो इसे इस तरह से अच्छी तरह से मिला लेंगे पानी डालने के बाद। और अब ये गाढ़ा होता जा रहा है, तो गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे अब और इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो साबूदाने को पकने में करीब 30-35 मिनट लग जाते हैं। तो ये गाढ़ा हो रहा है तो हम इसमें 2कप पानी और डाल देंगे। तो कुल इसमें 9कप पानी जा चुका है। तो इस तरह से इसे चलाते जाएंगे और अब इसमें हम कुछ मसाले डाल देंगे। 1/2चम्मच सेंधा नमक और 1/3चम्मच काली मिर्च डालेंगे क्रश की हुई, और 1चम्मच जीरा डाल देंगे। आप इसमें मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। यदि आप नमक से ही बनाना चाहते हो तो नमक और जीरा डाल सकते हैं। तो इसका रंग भी चेंज हो गया है मिर्च डालने की वजह से, और ये इस तरह से गाढ़ा हो गया है। तो थोड़ा थिक और हो जाएगा और फिर से हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो अब बिल्कुल रेडी हो चुका है ये। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाता है थोड़ा सा। तो अब ठंडा हो गया है तो इसे हम सुखा लेंगे। एक प्लास्टिक सीट बिछाएंगे और धूप में, और इसे इस तरह से फैला देंगे। यदि आप किसी स्टील के बर्तन में सुखाते हो तो उसको तेल से या घी से ग्रीज कर लेना, और यदि प्लास्टिक सीट पर बिछाते हो तो इसे ऐसे ही डाल सकते हैं बिना ग्रीज के हुए। इससे आसानी से पापड़ हट जाएंगे सूखने के बाद। तो इस तरह से हमने सभी पापड़ फैला दिए हैं।
और दो दिनों के बाद पापड़ अच्छी तरह से सूख गए हैं और बहुत ही बढ़िया बने हैं। पूरी तरह सूख गए हैं ये। तो अब इन्हें हम तल लेते हैं। तो तलने के लिए मैंने तेल को पहले ही गर्म किया हुआ है और गैस को बिल्कुल लो करेंगे और सिर्फ़ तेल में डालते ही पापड़ तैयार हो जाता है। और बहुत ही अच्छे पापड़ बन रहे हैं। और इन पापड़ को हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। एयर टाइट कंटेनर में और या जिप वाली पॉली बैग में स्टोर करके रख सकते हैं और कभी भी यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ़ तलना होता है और रेडी पापड़। तो सभी पापड़ इस तरह से रेडी कर लेते हैं और पापड़ हमारे बन चुके हैं, बहुत अच्छे बने हैं। एकदम खस्ता पापड़ तैयार हुए हैं। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो please like, share and subscribe my channel.